हेलो दोस्तों, अभी तक हमने सीखा कि एम एस एक्सेल और टैली पे कैसे काम करते हैं। तो आज से हमारा ये एमएस वर्ड का जो होता है चैप्टर ms word, आज से हमें इसके बारे में सीखना है कि ms word जो होता है इसमें हम क्या करते हैं और किसके माध्यम से करते हैं और किस तरह करते हैं। तो आइए सीखते हैं ms word के बारे में। हम आपको ms word के बारे में बेसिक से लेकर एडवांस पूरी जानकारी देंगे, तो हमारे बने रहिए वीडियोस पे। आप सभी लेक्चर्स हमारे जरूर देखिए अगर आपको ms word की बेसिक से लेकर एडवांस वर्ड की जानकारी चाहिए तो। अगर आपको एम एस एक्सेल के बारे में जानना है तो हमने उसके भी लेक्चर्स अपलोड कर रखे हैं, जिसमें हमने पहले आपको एम एस एक्सेल की थ्योरी पढ़ाई, उसके बाद हमने उसके प्रैक्टिकल्स बताए हैं और बहुत सारे हमने नए प्रैक्टिकल्स बताए जो कि अभी तक आपने नहीं पढ़े होंगे। अगर आपको टेली प्राइम के बारे में पढ़ना है तो हमने उसके भी बारे में आपको बेसिक से लेकर एडवांस टेली प्राइम के बारे में बताया है और हमने उसके प्रैक्टिकल्स भी बता रखे हैं कि उसमें हम एंट्रियां कैसे करते हैं। तो आइए पहले हमें नोट्स पढ़नी है ms word की, फिर इसके बाद हम देखेंगे कि इसमें हम टूल्स का यूज कैसे करते हैं, टूल्स के माध्यम से हम प्रैक्टिकल्स कैसे करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिमेंट्स ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग। ये जो हमारा ms word का चैप्टर होता है, इसके चैप्टर का नेम होता है हमारा एलिमेंट्स ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग। ये बहुत ही महत्वपूर्ण हमारा सॉफ्टवेयर होता है और सभी एम एस ऑफिस पैकेज के अंदर ये हमारा सॉफ्टवेयर होता है। तो देखते हैं इसमें किस प्रकार के कार्य होंगे और कौन-कौन से होंगे। तो देखिए elements of word processing, elements of word processing ये हमारे चैप्टर का नेम है। तो देखते हैं इसके इंट्रोडक्शन के बारे में है क्या। देखिए इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन है क्या। इंट्रोडक्शन में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, यहाँ पे बताया जा रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक प्रकार का वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। यहाँ पे बताया जा रहा है जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या जिसे हम कहते हैं ms word शॉर्ट में, ये हमारा एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जिसका प्रयोग किसी डॉक्यूमेंट को बनाने तथा उसमें कुछ बदलाव करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग बताया जा रहा है कि जैसे हमें कोई डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना है या कुछ उसमें बदलाव करना है तो हम इसका यूज कर सकते हैं। यह एक बहुत महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये जो हमारा ms word होता है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। क्यों? क्योंकि हम इसमें बहुत सारे काम कर सकते हो, वो भी आसानी से। अब कौन-कौन से काम होते हैं हम आगे आपको बताएंगे और प्रैक्टिकली भी बताएंगे कि कैसे करेंगे। तो देखते हैं फिर से microsoft word एक प्रकार का वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो हमारा एमएस वर्ड होता है ये एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, जिसका प्रयोग किसी डॉक्यूमेंट को बनाने, जिसका प्रयोग किसी डॉक्यूमेंट्स को बनाने तथा उसमें कुछ बदलाव करने के लिए किया जाता है। इसमें आगे बताया जा रहा है कि जैसे हमें कोई डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना है या उसमें कुछ बदलाव करना तो हम इसका यूज कर सकते हैं। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। ये बताया जा रहा है कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है जो सभी एमएस ऑफिस पैकेज के अंदर होता है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये जो सॉफ्टवेयर होता है, जो हमारा एमएस वर्ड का सॉफ्टवेयर होता है या वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है, ये सभी एमएस ऑफिस पैकेज के अंदर हमें मिलेगा। जैसे हमारी ऑफिस सेवन होती दो, दो हजार सात, ऑफिस दो हजार सात, एमएस ऑफिस दो हजार दस, या इसके बाद बहुत सारी ऑफिस है हमारी, सभी ऑफिस के अंदर एमएस ऑफिस पैकेज के अंदर ये हमारा सॉफ्टवेयर होता है। ये जो हमारा एमएस एक्सेल होता है उसी का एक, ये हमारे एमएस ऑफिस का एक भाग होता है। जैसे एक हमारा होता है एमएस एक्सेल, एक होता है पावर पॉइंट, उसी तरह एक होता है ms word. तो देखते हैं आगे क्या है। इसमें अनेक प्रकार के टूल्स होते हैं। बताया जा रहा है इसमें बहुत सारे टूल्स होते हैं। जैसे हमारे एमएस एक्सेल में होते हैं, पावर पॉइंट में होते हैं, उसी प्रकार हमारे इसमें ms word में भी टूल्स होते हैं, जिनके माध्यम से हम कोई डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट करते हैं, उसे हम चेंज कर सकते हैं, आसानी से बदल सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट को बनाने तथा उसमें कुछ बदलाव करने के लिए, प्रिंट करने आदि कार्यों के लिए किया जाता है। ms word का हम यूज किस लिए करते हैं? जैसे कोई डॉक्यूमेंट्स हमें बनाना है या उसमें कुछ बदलाव करने हैं या हमें उसे प्रिंट करना है, तो हम ये काम ms word के माध्यम से आसानी से कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर के प्रयोग से, इस सॉफ्टवेयर के प्रयोग से विभिन्न प्रकार के टेक्स्ट और चित्र आदि को लगाकर एक आकर्षक डॉक्यूमेंट तैयार किया जा सकता है। और इसके आगे बताया जा रहा है कि ये जो हमारा ms word होता है, वर्ड का सॉफ्टवेयर, ms word का सॉफ्टवेयर जो होता है, इसमें हम क्या कर सकते हैं, विभिन्न प्रकार के हम टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं और उसमें हमें कोई इमेज वगैरह लगानी तो हम आसानी से लगा सकते हैं और एक आकर्षक डॉक्यूमेंट्स, एक ब्यूटीफुल, सबसे बेस्ट से बेस्ट डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो यही था हमारा इंट्रोडक्शन ms word का। आई होप आपको इंट्रोडक्शन के बारे में समझ में आया होगा। अगर आपको टेली प्राइम के बारे में जानना है तो हमने उसके बारे में भी आपको सारी चीज़ें बता रखी हैं, आप उन वीडियो को ज़रूर देख लें। अगर आपको एमएस एक्सेल की जानकारी चाहिए तो हमने एमएस एक्सेल पे भी वीडियोस बना रखे हैं, आप उन्हें ज़रूर देख लें, जिससे आपको एमएस एक्सेल और टेली प्राइम की जानकारी मिल जाएगी। तो आज का टॉपिक हमारा यही है, फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट टॉपिक में। जब तक के लिए बाय।